नमस्कार दोस्तों, 31 जनवरी 2024 के important current affair for law and judiciary exams आपके सामने लेकर हाजिर हूं। और जो आज का पहला और सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है आपके एग्जाम के लिए, वो आपके स्क्रीन पर है। पाकिस्तान के former prime minister Imran Khan को 10 साल की जेल की सजा सुनाई गई है for leaking the state state secrets. जो बिल्कुल डीप सीक्रेट होते हैं देश के, उनको लीक करने के लिए 10 साल की सजा सुनाई गई है। किसको? Pakistan former prime minister Imran Khan. Pakistan के former prime minister Imran Khan को यह सजा सुनाई गई है। कितने साल की? 10 साल की jail term for leaking state secret. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, बेस्ट झांकियों की अवार्ड मिला है 2024 की जो रिपब्लिक डे परेड अभी हमारी 26 जनवरी को हुई थी, उसमें जो बेस्ट झांकी का अवार्ड मिला है वो ओडिशा को मिला है। दूसरे नंबर की झांकी गुजरात की रही और तीसरे नंबर की तमिलनाडु की रही है। बेस्ट झांकी का अवार्ड ओडिशा को मिला है, दूसरे नंबर पर जो बेस्ट झांकी रही वो गुजरात की रही और तीसरे नंबर पर बेस्ट झांकी तमिलनाडु की रही 26 जनवरी 2024 की जो रिपब्लिक डे परेड हुई थी उसके अंदर। तीसरा जो करंट अफेयर है वो प्रिजन रिफॉर्म से रिलेटेड है। प्रिजन रिफॉर्म से रिलेटेड सुप्रीम court के सामने केस आया था, case in re human conditions in 1382 prison, 1382 prisons के अंदर जो ह्यूमन कंडीशंस है उनके ऊपर ये प्रेसिडेंशियल रेफरेंस केस है और versus director general of prison and correctional service and others 2024। इस केस के अंदर सुप्रीम court ने गाइडलाइन इशू की है और क्या गाइडलाइन इशू की है? Supreme court direct constitution of district committees, her district के अंदर कमेटी गठित की जाएगी और उसका पर्पस क्या होगा? Across India to report on existing and required jail infrastructure. की आ, सुप्रीम court ने यह डायरेक्ट किया है कि हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, हर जिले के अंदर कमेटी गठित की जाएगी और उस कमेटी का क्या पर्पस होगा कि क्या इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रेजेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है और उस जेल के अंदर क्या रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसकी रिपोर्टिंग वो कमेटी करेगी। अगला जो करंट अफेयर है वो है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने लिस्ट करप्ट देशों की एक सूची साझा की है, रैंकिंग प्रदान की है। 180 देशों की रैंकिंग है जिसमें जो सबसे नंबर वन पर है, मतलब लिस्ट करप्ट देश है, सबसे कम भ्रष्ट देश है, उसकी सूची के अंदर डेनमार्क पहले नंबर पर आया है और दूसरे नंबर पर फिनलैंड और न्यूजीलैंड तीसरे नंबर पर आया है।
भारत का रैंक, इंडिया का रैंक, अपना रैंक तिरानवे पोजीशन पर है, नाइन्टी थर्ड पोजीशन में है आउट ऑफ 180 कंट्रीज। और जो सबसे ज्यादा भ्रष्ट देश है वो है सोमालिया, मतलब ये 180 नंबर पर मिला है पायदान के अंदर, रैंकिंग के अंदर। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल हर साल इसी तरह लिस्ट करप्ट देशों की एक सूची सूचकांक जारी करता है, जिसमें पहला नंबर डेनमार्क का है, दूसरा फिनलैंड का है और तीसरा न्यूजीलैंड का है। ये सबसे कम भ्रष्ट देश है। ऑर्डर ऑफ रैंकिंग के अंदर पहले नंबर पर डेनमार्क है। भारत का तिरानवा पोजीशन है, तिरानवेवां पोजीशन है, नाइन्टी थर्ड पोजीशन है। और जो सबसे ज्यादा भ्रष्ट देश पाया गया पूरी 180 देशों की सूची के अंदर, जो 180वें पायदान पर है, वो देश है सोमालिया। आगे चलिएगा, अब डिटेल में जो दूसरे current affairs है, इंपॉर्टेंट current affairs है, वो आपके सामने है। NTPC national thermal power corporation ने करार किया है, किसके साथ किया है? For green hydrogen project in Maharashtra. Maharashtra सरकार के साथ ये करार हुआ है। For NTPC green energy limited has signed an MOU with Maharashtra government to develop green hydrogen, green hydrogen projects and its derivatives in Maharashtra. जहां तक एनटीपीसी की बात है, इसके हेडक्वार्टर नई दिल्ली के अंदर है। कब फाउंड हुआ था? 7 नवंबर 1975 को हुआ था। सीईओ कौन है? गुरदीप सिंह है और फाउंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है। जो सीईओ है वो 2016 से उनका कार्यकाल चल रहा है और अभी तक वो सीईओ हैं। National green energy limited, NTPC की जो ग्रीन एनर्जी लिमिटेड यूनिट है उसने एमओयू साइन किया है महाराष्ट्र सरकार के साथ। ये Sony scrapped ten billion dollar merger as Zee failed to meet financial terms. देखिए, सोनी और जी मीडिया हाउसेस का मर्जर होने वाला था और ये डील टेन बिलियन डॉलर की सील हुई थी, मगर इसको सोनी ने स्क्रैप कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। रीजन क्या बताया जा रहा है? क्योंकि जी फाइनेंशियल टर्म्स को पूरा नहीं कर पाया और अगर ये डील सक्सेसफुल हो जाती, फलीभूत हो जाती, तो शायद ये इंडिया का सबसे बड़ा मर्जर होता इन द मीडिया हाउसेस। एक ही छत के नीचे 90 plus channels across sports, entertainment and news इकट्ठे हो जाते अगर सोनी और जी का मर्जर हो जाता। ये डील कैंसिल कर दी गई है, स्क्रैप कर दी गई है, किसके द्वारा? सोनी के द्वारा। कतर अब अगले 15 साल तक बांग्लादेश को गैस सप्लाई करेगा under a agreement. Qatar है सिक्योर्ड अ पैक्ट और एग्रीमेंट और deal for supplying 15 years gas supply to the Bangladesh under the agreement. Qatar has signed a deal with US based Excelerate Energy to supply Bangladesh with natural gas for 15 years through state owned Qatar Energy. Natural gas supply करेगा कतर बांग्लादेश को 15 सालों के लिए। Jatinder Aulakh takes as the oath of the chairman of the Punjab Public Service Commission. Punjab Public Service Commission को नए चेयरमैन मिले हैं, नाम है Jatinder Aulakh. Jatinder Aulakh Punjab Public Service Commission के नए चेयरमैन हैं। पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित जी हैं। अभी आप ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पंजाब के governor Banwari Lal Purohit administered the oath of office to the newly appointed Punjab Public Service Commission Chairman Jatinder Singh Aulakh and the Chief Information Commissioner Inderpal Singh. Punjab को नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर भी मिले हैं जिनका नाम है इंदरपाल सिंह। तो आप ध्यान रखिएगा, दो पब्लिक सर्वेंट्स की अपॉइंटमेंट हुई है, गवर्नर ने उनको ओथ दिलाई है। पहले तो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन है जिनका नाम है जतिंदर सिंह औलख और चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन है, कमिश्नर है जिनका नाम है इंद्रपाल सिंह। आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। आप बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर आपको कंटेंट कैसा लग रहा है हमारे द्वारा लाया गया, क्या आपको हेल्पफुल लग रहा है। जैसी भी आपकी फीडबैक है आप कमेंट सेक्शन के अंदर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे चलिएगा। Azali Assoumani re-elected as the president of the Comoros. Azali Assoumani Comoros के प्रेसिडेंट दोबारा से इलेक्ट हुए हैं। Azali Assoumani, Azali Assoumani re-elected as the Comoros president for fourth term. चौथी बार प्रेसिडेंट री इलेक्ट हुए हैं वो, ये बात ध्यान रखिएगा। Azali Assoumani. Tata Power install 1000 kilowatt bifacial solar project in West Bengal. Tata Power Renewable Energy Limited ने 1000 किलोवाट के बाईफेशियल सोलर सिस्टम को इंस्टॉल किया है। कहां पर? वेस्ट बंगाल के अंदर। वेस्ट बंगाल के अंदर इंस्टॉल किया है 1000 किलोवाट के बाईफेशियल सोलर सिस्टम को। Sharat Chauhan appointed as Puducherry's new chief secretary. Sharat Chauhan has been appointed as the new chief secretary of Puducherry. He is a 1994 batch IAS officer of Agmut Cadre, appointed as new chief secretary of Puducherry. He has previously served as served in Arunachal Pradesh. ठीक है, तो आप ये ध्यान रखिएगा। आगे चलिए।
एनएसए अजीत डोवल और and CDS General Chauhan release BrahMos deputy CEO's book. National Security Adviser Ajit Doval and Chief of Defence Staff General Anil Chauhan unveiled the book एक समंदर मेरे अंदर। न्यू बुक है तो आप एक बार ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है न्यू बुक। जितने भी बुक्स एंड ऑथर्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बुक का नाम है एक समंदर मेरे अंदर। एक समंदर मेरे अंदर किसने लिखा है? संजीव जोशी ने लिखा है। और संजीव जोशी कौन है? Deputy CEO of BrahMos Aerospace. Deputy CEO of BrahMos Aerospace. और इस बुक को लॉन्च किसने किया है, अनवेल किसने किया है? इस बुक को लॉन्च किया है national security adviser Anil sorry Ajit Doval ने और साथ में chief of defence staff general Anil Chauhan ने। बुक का नाम ध्यान रखिएगा, एक समंदर मेरे अंदर। लिखा किसने है? संजीव जोशी जी ने, जो कौन है? Deputy CEO BrahMos aerospace. चलिए अब आज के क्विज की तरफ चलते हैं। आज का आज का करंट अफेयर बेस्ड क्विज आपके सामने है। पहला सवाल है, who won the Australian Open 2024 men single title? इसको मैंने कल आपको कराया था। सिनर, याद रखिएगा, Jannik Sinner. Men single Australian Open 2024 किसने जीता है, किसने खिताब जीता है? Jannik Sinner. Second, which female cricketer has been appointed by the Uttar Pradesh government to the post of DSP in UP police? कौन सी महिला क्रिकेटर को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा डीएसपी अपॉइंट किया गया है in UP police? In UP police नाम है Deepti Sharma. Answer is Deepti Sharma. Deepti Sharma. तीसरा सवाल है, which state government has recently launched road safety force? कौन सी राज्य सरकार ने अभी हाल ही के अंदर रोड सेफ्टी फोर्स लॉन्च की है? Punjab. Answer is Punjab. Punjab state government has recently launched road safety force. Road safety force. आगे चलिएगा, which state government has recently launched the road safety force? तो आंसर है आपका पंजाब। अगला सवाल है, the Indian Army is organising joint military exercise Sada Tanzeeq. याद रखिएगा, ये पहली बार एक्सरसाइज हो रही है किसी देश के साथ, कौन से देश, जिस भी देश के साथ हो रही है, पहली बार एक्सरसाइज हो रही है। हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया था।
Sada Tanzeeq with which country? Indian Army is organizing a joint military exercise Sada Tanzeeq with which country? चलिए इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है। इसको हमने कल अपने करंट अफेयर के अंदर डिटेल में डिस्कस किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला सवाल ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, आपका होमवर्क है, आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है इसका जवाब। अगला जो सवाल है वो ये है, name the Indian boxer who has won intercontinental title in the US. कौन से इंडियन बॉक्सर को इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल मिला है यूएस के अंदर? अरे पहला ही तो जवाब है, मनदीप जांगरा जी को यह अवार्ड मिला है इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल यूएस के अंदर। अगला सवाल है, the foundation stone of first yoga and naturopathy hospital in North East India has been laid in which city? First yoga and naturopathy naturopathy hospital in North East India has been laid in which city? Answer बताइए। ईटानगर, डिसपुर, डिब्रूगढ़ और Kohima. Answer is Dibrugarh. Answer is Dibrugarh. Field Marshal Kodendera M Cariappa's birth anniversary has been celebrated on which day of January? Field Marshal Kodendera M Cariappa की बर्थ एनिवर्सरी जनवरी में किस दिन मनाई जाती है? 25 जनवरी, 26 जनवरी, 27 या फिर 28? आंसर है 28 January is celebrated. 28 January is celebrated as the birth anniversary day. Field Marshal Kodendera M Cariappa's birth anniversary celebrated on 28 January. अगला सवाल है, to which country has India sent emergency relief of 1 million dollars after the volcanic eruption? Volcanic eruption होने के बाद कौन से देश को भारत ने एक मिलियन डॉलर की इमरजेंसी सहायता भेजी है? बताइएगा। Answer is Papua New Guinea. Papua New Guinea, Papua New Guinea, Papua New Guinea country को भेजी है वन मिलियन डॉलर की आर्थिक सहायता। अगला जो सवाल है, in January 2024 ICC has lifted ban imposed on which cricket board? इसको भी हमने कल डिस्कस किया है। Answer is Sri Lanka. Answer is Sri Lanka. January 2024 ICC has lifted the ban on Sri Lanka. Fourth edition of Rusoma Orange Festival, Rusoma Orange Festival 2024 has been held in which state? Rusoma Orange Festival कहाँ हुआ है बताइए आंसर।
नागालैंड के अंदर हुआ है अभी ये, नागालैंड के अंदर हुआ है रूसोमा, रूसोमा ऑरेंज फेस्टिवल, और ये रूसोमा ऑरेंज फेस्टिवल का फोर्थ एडिशन था। विद दिस आज के हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं for law and judiciary exam 31 January के वो पूरे होते हैं। आप अपनी फीडबैक कमेंट सेक्शन के अंदर दीजिए, आप हमारी व्हाट्सएप कम्युनिटी से भी जुड़ जाइएगा, आपको वहां पर भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। और आप हमारी एंड्रॉयड ऐप को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए और फ्री रिसोर्सेज का इस्तेमाल कीजिए। चलिए मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.